नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका डेली करंट अफेयर सीरीज़ में। आज हम फोर्थ जुलाई के करंट अफेयर्स जो हैं वो डिस्कस करेंगे। तो स्वागत है आपका IAS Ki Taiyaari चैनल पे। तो आज के जो करंट अफेयर्स हैं उनको हम स्टार्ट करते हैं। तो जो पहला करंट अफेयर है वो हमारा शिवालिक फॉरेस्ट को एक टाइगर रिजर्व डिक्लेयर करने से रिलेटेड है। ये जो शिवालिक फॉरेस्ट है ये हमारे यूपी यानी उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं। तो यूपी गवर्नमेंट ने जो है एक प्रपोजल भेजा है ताकि जो NTCA है, that is National Tiger Conservation Authority, उसको कंसीडर करे और शिवालिक फॉरेस्ट को एक टाइगर रिजर्व जो है वो डिक्लेयर कर दे। तो ये जो था ये इस करंट अफेयर का बैकग्राउंड है। अब जो थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में जान लेते हैं, Tiger Reserves के बारे में जो फैक्ट्स हैं, जो प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि 2019 तक के अभी तक जो है इंडिया में 50 Tiger Reserves जो हैं वो प्रेजेंट हैं। ये जो Tiger Reserves हैं इनको जो है नेशनल Tiger कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है वो गवर्न करती है अंडर प्रोजेक्ट Tiger. ये जो प्रोजेक्ट Tiger है ये आपको पता होना चाहिए कौन से ईयर में स्टार्ट हुआ है। तो थोड़ा सा जो है वो थोड़ा सा आप मेहनत करेंगे साथ में तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब जो है NTCA के बारे में वो हम जान लेते हैं कि नेशनल Tiger कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है वो एक स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है जो कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर बनी है। और नेशनल Tiger कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है बनाई तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1976 के अंडर गई है, बट इसको बनाया गया था एक इसमें अमेंडमेंट करके जो है उस तब 2006 में जो है नेशनल Tiger कंजर्वेशन अथॉरिटी को स्टैट्यूटरी बॉडी का दर्जा दिया गया था। अब थोड़ा सा और जान लेते हैं टाइगर्स के बारे में। इंडिया जो है उसमें विश्व की जो है 80% Tiger की जनसंख्या जो है वो इंडिया में ही रहती है। तो अगर क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है आपसे प्रीलिम्स में कि सबसे ज़्यादा Tiger की जो पॉपुलेशन है कौन सी कंट्री में पाई जाती है, तो वो इंडिया है, क्योंकि 80% जो है विश्व की वो Tiger की पॉपुलेशन वो यहीं पे पाई जाती है। जो Tiger Reserves होते हैं, अब ये है कि इनको डिक्लेयर कौन करता है? इनको डिक्लेयर जो है इनको नेशनल Tiger कंजर्वेशन अथॉरिटी ही करती है। वो जो मैंने आपको बता दिया था कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्ट जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है 1972 में, उसमें 2006 में जो है अमेंडमेंट की गई थी, तब उसके बाद जो है नेशनल Tiger कंजर्वेशन अथॉरिटी को जो है स्टैट्यूटरी बॉडी का दर्जा दिया गया था। तो यहाँ पे जो है वो Tiger Reserves को जो है नेशनल Tiger कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है वो डिक्लेयर करती है। इनको डिक्लेयर करने के लिए क्या होता है कि या, या तो स्टेट गवर्नमेंट या तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो प्रपोजल्स भेजेगी NTCA को, NTCA उनको कंसीडर करेगा और उसके बाद जो है किसी भी एरिया को Tiger Reserves का दर्जा जो है वो NTCA ही देती है। फाइनल जो उस पर मोहर लगाएगा वो NTCA ही लगाएगा। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि NTCA के पास इतना पावर है तो NTCA को हेड कौन करता है? तो NTCA को जो हेड करते हैं वो हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं।
ठीक है, तो हमारे इन्वायरमेंट मिनिस्टर कौन है ये भी आप एक बार पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, बट स्टेट पीसीएस में कई बार डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं या एसएससी के एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, तो आप एक एक बार इनको पढ़ लीजिएगा। अब थोड़ा सा Tiger के बारे में जान लेते हैं कि जो थोड़ा सा यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि Tiger जो है उसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के जो है शेड्यूल वन के अंदर जो है उसको प्रोटेक्शन दी गई है। साइट्स जो है अपेंडिक्स, उसमें साइट्स अपेंडिक्स वन में इसको जो है प्रोटेक्शन दी गई है। आईयूसीएन स्टेटस इसका इंडेंजर्ड है। यहाँ पे मैंने सबके जो है जो एलिजिबिलिटीज़ हैं या क्राइटेरियाज हैं उनको मेंशन किया किया है, तो आप इस स्लाइड को एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा, खुद से पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट जो है वो uh, हमारा जो Current Affair वो Udyog Setu से रिलेटेड है। Udyog Setu जो है अभी ये कंटेक्स्ट में क्यों है कि क्योंकि जो सीआईए है, कंसोर्शियम ऑफ इंडियन एसोसिएशंस, ये एक ऐसा कंसोर्शियम है या ऐसा एसोसिएशन है जहाँ पे इंडस्ट्री के जो लोग हैं वो मिलके आते हैं या फिर एक एसोसिएशन फॉर्म करते हैं। एसोसिएशंस क्या होते हैं, इनफॉर्मल ग्रुपिंग होती है, ठीक है। तो एक एसोसिएशन फॉर्म करी हुई है, उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट को बोला है कि जिस तरह से आपने आरोग्य सेतु ऐप को बनाया है उसी तरह से उसी पैरामीटर्स पे आप Udyog Setu ऐप को भी बनाइए। ये बेसिकली उन्होंने ऐसा क्यों बोला है, आ, उन्होंने ऐसा इसलिए कहा है क्योंकि इस COVID-19 के क्राइसिस के टाइम पे बहुत सारे M S C M E sector जो थे वो फाइनेंशियल क्राइसिस के थ्रू जो थे उससे जा रहे थे। तो अगर आप उनको फाइनेंशियल एड नहीं प्रोवाइड करेंगे तो काफ़ी एमएसएमई सेक्टर जो है, छोटी कंपनीज जो है वो बंद होने की कगार पे आ जाएंगी। तो इसलिए उन्होंने कहा कि एक Udyog Setu करके ऐप बनाइए ताकि उन पे जो है कंपनीज रजिस्टर करें, ताकि हम जो है छोटी-छोटी कंपनीज को बेल आउट कर सकें, यानी उन्हें फाइनेंशियल एड प्रोवाइड कर सकें ताकि वो फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से बंद होने की कगार पे ना आ जाए। अब इसमें प्रॉब्लम्स क्या हैं कि क्यों उन्होंने कहा कि आरोग्य सेतु ऐप के बेसिस पे Udyog Setu ऐप को बनाया जाए, क्योंकि अभी जो है किसी भी स्टेट के पास जो है वो रिलायबल डाटा नहीं है कि कौन सा जो सेक्टर है उसको रिवाइवल की ज़रूरत है, कौन सा सेक्टर है वो सबसे ज़्यादा इफेक्ट हुआ है। जब आप ऐसा एक ऐप बना देंगे तो बहुत सारे कंपनीज आके वहाँ पे रजिस्टर करेंगी, तो आप पता कर सकते हैं, आप ट्रेस कर सकते हैं, एक डाटा आपके पास जनरेट हो जाता है और जब डाटा जनरेट हो जाता है तो चीज़ें करना और भी इजी हो जाता है। तो बेसिकली अगर इसको प्रीलिम्स में इस पे क्वेश्चन आता है तो गम इस पे क्वेश्चन इसी तरह से पूछा जा सकता है कि recently Udyog Setu was in news, it is related to. तो आपको वो चार स्टेटमेंट्स दी जाएंगी, चार स्टेटमेंट में आपको एक स्टेटमेंट ये भी हो सकती है bail out the MSME, तो आपको वही चूज़ करना है, ठीक है। तो ये जो है वो सेकंड Current Affair था। थर्ड जो Current Affair आज न्यूज़ में है वो trade deficit fall with China है। अब ये तो आपको अभी पता ही होगा क्योंकि बहुत हॉट टॉपिक है और इंडिया ने 59 अभी ऐप्स जो हैं चाइना की वो बंद कर दी हैं और इंडिया ने अपने ट्रेड टाइज जो हैं वो भी चाइना के साथ काफ़ी हद तक कट कर दिए हैं। तो ये ट्रेड डेफिसिट का जो फॉल है वो क्यों आया है, क्योंकि इंडिया ने अपने इम्पोर्ट्स जो हैं वो कम कर दिए हैं चाइना से। अब यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं जो कभी-कभी पूछ लिया जाता है, बहुत ही बेसिक टर्म है कि ट्रेड डेफिसिट क्या होता है। ट्रेड डेफिसिट जो है वो एक डिफरेंस है कि कितना हम लोग किसी देश से इंपोर्ट कर रहे हैं और हम कितना एक्सपोर्ट करते हैं, उन दोनों का बीच का डिफरेंस। तो अगर हमारे इंपोर्ट्स ज़्यादा हैं एक्सपोर्ट्स कम हैं तो हमारा ट्रेड डेफिसिट ज़्यादा होगा। अगर हमारे एक्सपोर्ट्स ज़्यादा हैं और इंपोर्ट्स कम हैं तो हमारा ट्रेड डेफिसिट जो है वो कम होगा। अभी देखा जाए तो ये जो हमारे ट्रेड टाइज जो है या ट्रेड डेफिसिट जो है नीचे गिरा है चाइना के साथ, ये किन किन कारणों की वजह से गिरा है? तो गवर्नमेंट ने जो है टेक्निकल रेगुलेशंस या क्वालिटी नॉर्म्स जो है ऐसे लगा दिए हैं जिसकी वजह से जो है वो क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को पास नहीं कर पा रहे हैं। तो चाइना के जो बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं वो इंडिया में नहीं आ पा रहे हैं। उसके अलावा इंडिया ने जो है एंटी डंपिंग ड्यूटीज़ जो है उनके गुड पे इम्पोज की हैं। और उसके अलावा इंडिया ने अभी आपको रिसेंटली पता है COVID-19 के क्राइसिस के टाइम पे जब चाइना जो है दूसरे कंट्रीज़ में अपने एफडीआई स्टेक्स को इंक्रीज़ कर रहा था, तो इंडिया ने अपनी एफडीआई पॉलिसी को जो था वो रिवाइज़ किया। तो उस एफडीआई पॉलिसी जिसको उन, उन्होंने रिवाइज़ किया हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने, तो उसके अकॉर्डिंग ये था कि जो भी कंट्रीज़ जो भी कंट्रीज़ इंडिया के साथ बॉर्डर टच करती हैं वो इंडिया में इन्वेस्टमेंट तो कर सकती हैं, बट इन्वेस्टमेंट करने से पहले जो है उनको गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना पड़ेगा कि वो कौन से सेक्टर में और कितना जो है इन्वेस्ट करना चाहती हैं। अब यहाँ पे हमने एंटी डंपिंग ड्यूटीज़ के बारे में पढ़ा था, तो थोड़ा सा हम ड्यूटीज़ के बारे में जान लेते हैं जिसके बारे में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो काउंटरवेलिंग ऐसे बहुत तरीके की कस्टम ड्यूटीज़ हैं, ठीक है। तो जो ड्यूटीज़ हैं उनमें से हम दो तीन यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट जो है वो काउंटर काउंटरवेलिंग ड्यूटी है, नेक्स्ट जो है सेफगार्ड ड्यूटी है और थर्ड जो है एंटी डंपिंग ड्यूटी है। इनके बारे में मैंने थोड़ी इन्फॉर्मेशन भी दे रखी है, कौन इसको इम्पोज करता है, कौन नहीं करता है और क्या होता है, या थोड़े एग्जाम्पल्स दे रखे हैं। तो आप इस स्लाइड को अपने आप से गो थ्रू कर लीजिएगा एक बार। और जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है उस पर जो है इसका पीडीएफ शेयर कर दिया जाएगा, तो आप वहाँ से भी इसको ले सकते हैं। नेक्स्ट जो है अभी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने thirty three new fighter jets का जो है उसको अप्रूवल दिया है। अब जो यहाँ पे ये कंटेक्स्ट जो है ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि कितने जेट्स का जो है अप्रूवल दिया है या ये सब, इसमें जो इम्प्रूव इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि कौन अप्रूवल कौन देता है इस चीज़ को। तो जो यहाँ पे अप्रूवल है वो Defense Acquisition Council देती है। जो Defense Acquisition Council है उसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं क्योंकि ये जो बॉडीज़ हैं उनके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं यूपीएससी में। तो जो Defense Acquisition Council है ये जो है डिफेंस प्रोक्योरमेंट के लिए जो डिसीजन मेकिंग के लिए वो हाईएस्ट बॉडी है, मतलब यही जो है वो डिसीजंस बनाती है कि डिफेंस क्या प्रोक्योर करना है। तो इसमें जो है इसको चेयर कौन करता है, मतलब इसको हेड कौन करता है, वो हमारे जो है डिफेंस मिनिस्टर हैं। हमारे अभी रिसेंटली डिफेंस मिनिस्टर कौन है ये भी आप एक बार देख लीजिएगा क्योंकि बताने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी न्यूज़ में है वो।
और अब देख लेते हैं कि Defense Acquisition Council जो ये डिसीजंस बनाती है, तो इसके लिए उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट बोर्ड्स बनाए होते हैं जो कि डाटा कंसोलिडेशन करते हैं, कंपाइलेशन करते हैं, एनालिसिस करते हैं कि क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, उसके बेसिस पे Defense Acquisition Council जो है अपने फाइनल जो है डिसीजंस लेती है। तो ये भी आप एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा। इसमें जो इंपॉर्टेंट था वो Defense Acquisition Council ही है, उसके बारे में थोड़ा पता होना चाहिए, ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो है वो ये है, एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने अभी दोबारा से Central Zoo Authority को रिकॉन्स्टिट्यूट किया है। तो यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि Central Zoo Authority क्या है, किसके अंडर आती है, क्या काम है उनका, ठीक है। तो जो Central Zoo Authority है that is वो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, उनको जो है चेयर किया जाता है एनवायरनमेंट मिनिस्टर के द्वारा। इनका काम क्या होता है कि अगर किसी भी एनिमल को किसी भी नेशनल इंटरनेशनल बाउंड्रीज़ में ट्रांसफ़र करना है तो ये जो है उस क्या पैरामीटर्स होंगे उनकी गाइडलाइंस को प्रिस्क्राइब करते हैं, रूल्स को प्रिस्क्राइब करते हैं। Central Zoo Authority जो है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर बनाई गई है। ये ministry of environment and forest and climate change के अंदर जो है ये काम करती है। अब आज का जो है वो लास्ट Current Affairs जो है वो Kerala से रिलेटेड है। बेसिकली अभी आ, हमारे यूपीएससी में भी एक अलग से टॉपिक है जिसमें एडवांसमेंट इन साइंस के बारे में पूछा जाता है, रोल ऑफ एआई के बारे में पूछा जाता है। तो आप ये जो है मेंस में इसको कोट कर सकते हैं। ये एक तरह से कैप्सूल ही है जिसमें ये बताया गया है कि Kerala के एक विलेज ने robot nurses को जो है वो पेशेंट की केयर के लिए वो डिप्लॉय किया है ये COVID-19 के क्राइसिस के टाइम पे। तो उन्होंने जो है दो robot nurses जिनका नाम Asha है उनको जो है वो first-line treatment सेंटर में जो है Kerala के किसी विलेज में डिप्लॉय किया है। तो आप डायरेक्ट ऐसा भी लिख सकते हैं, टू दो robot जो नर्सेज हैं उनको डिप्लॉय किया गया है Kerala के विलेज में। इसको एक आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के एडवांसमेंट में लिख सकते हैं। और इनका जो काम है ये है कि इनकी जो रीच है वो 15 किलोमीटर के अंदर तक है कि ये 15 किलोमीटर तक अगर आपके उनके फैमिली मेम्बर्स हैं तो उनसे वो इंटरेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि एआई है तो आप किसी भी माध्यम से उनसे इंटरेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे अभी जो है मैं आपको कुछ प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़े से कुछ क्वेश्चंस मैं आपसे पूछना चाहती हूँ या आपको मैं उनके बारे में बताना भी चाहती हूँ ताकि आपको थोड़ा सा पता चल जाए कि Tiger Reserve से रिलेटेड ये तो बहुत बेसिक हो गया कि किस तरह से क्वेश्चन आते हैं। इसके अलावा आप ये भी देख सकते हैं कि कौन से Tiger Reserve में सबसे ज़्यादा डेंसिटी है टाइगर्स की, ठीक है। तो ये जो कुछ क्वेश्चंस हैं ये आप अपने आप करिए, सेल्फ एनालिसिस करिए और ख़ुद से फाइंड आउट कीजिए। सबसे पुराना Tiger Reserve कौन सा है, सबसे बड़ा Tiger Reserve कौन सा है, सबसे छोटा Tiger Reserve कौन सा है, क्या इंडिया में कोई ऐसी स्टेट है जहाँ पे Tiger Reserve नहीं है, और कौन से राज्य को जो है वो Tiger स्टेट कहा जाता है। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो स्टैटिक जीके से बिलोंग करते हैं तो ये आपको ये पता होना चाहिए। डायनामिक्स जो है वो तो साथ में चलता रहेगा, बट आपका स्टैटिक जो है वो भी स्ट्रांग होना चाहिए। तो कुछ जो है आपको सर्च करना पड़ेगा, तो आप जो है हमारी करंट अफेयर सीरीज़ के साथ बनते रहिए। अभी बीच में थोड़ा सा गैप आ गया था क्योंकि अवेलेबल नहीं थे, कुछ काम था, तो अभी जो करंट अफेयर की सीरीज़ है वो बहुत रेगुलर आएगी, तो आप फॉलो करते रहिए और अपना ध्यान रखिए। नमस्कार।